आज हिंदुस्तान में 45 साल से सबसे जादा बेरोज़गारी है नरेंद्र मोदी जी कहते थे 70 साल में क्या किया कॉंग्रेस पार्टी ने 70 साल में कॉंग्रेस पार्टी ने इतनी महंगा हिंदुस्तान को नहीं दिखाई RSS और नरेंद्र मोदी जी ने नफरत की राजनेती शुरू की जहा भी नरेंद्र मोदी जाते हैं कोई ना कोई धूट बोल जाते है कि आने वाले वक्त में Congress Party खतम हो जाएगी। अब Congress Party को संभालने वाला, कॉन बचा है। अब कंग्रेस पार्टी की बागदोर किसके हाथों में दी जाएगी और ये पार्टी नेपोटिजम से बाहर कबाईगी, जब ऐसे सवाल खड़े हो रहे थे और रहूल गंधी को नेपोटिजम का रिजल्ट माना जा रहा था, ऐसे में रहुल गंधी करते हैं एक यात्रा की अनौंसमेंट जिसे कहा जाता है भारत जोडो यात्रा यह देश जो है शेरों का देश है शेर्णियों का देश है बपर शेर किसी से डरता नहीं है किसी से डरने की कोई जरूरत नहीं है तो इस यात्रा का मेसिज यह है मौपत करने वाले कभी नहीं डरते और सुन लो डरने वाले कभी मौपत नहीं करते यह है उनमें और हमें फरत हम डरते नहीं मौपत करते हैं कि दर्सल अभी का दौर कॉंग्रेस पार्टी के लिए कुछ सही नहीं चल रहा था कॉंस्टेंटली लोगों का विश्वास हारना जन्ता का विश्वास हारना अपने पार्टी में कलेश एसी चीजों से पार्टी के उपर और जन्ता के उपर इसका एक गलत कि समझ ही नहीं है ये कहा जाता था इसे में ये पार्टी चला पाएंगे इसके बाद राहूल गांधी फॉर्म में आते हैं और अनाउंच करते हैं भारत जोडो यात्रा की जो बारा स्टेट से और दो यूनियन टेरिटरीस से होकर गुजरेगी जिस आज हिंदुस्तान में 45 स और शाल से सबसे ज Lock the Be Aside नरेंड्र कमोधी के टे सबतर साल में क्या किया कॉंगरेस माटी ने सबतर साल में कॉंग्रस्पार्टी हिन्दुस्पार को नइई दिखाई आरे श्र सब नरेंद्रमोधी जीने नफ़रत की राजनेती शुरू की कि लोग तंत्रा आज हिंदुस्तान में नहीं है, खतम हो गया है डिमोक्रिसी इस नाओ ए मेमरी इन इंडिया, तिस नफंग मॉर्ड ऐसा वक्त जब पार्टी खतम होने के कगार पर है ऐसे में किसी यात्रा से या कुछ लोगों की एक छोटी सी यात्रा से क्या ये पार्टी बच जाएगी, ये अपने अस्तित्व में वापस आ जाएगी देखिए, हर इनसान को एक ऐसा नेता चाहिए होता है जो उनसे परस्नली कॉंटेक्ट कर पाए और ये जो यात्रा है ये भी लोगों को साइकोलोजिकली इफेक्ट करने वाले होती है तो ये होने वाला ऐसा है कि आप खुद सोचिए अगर कोई ऐसा एक बॉलिवूड का एक्टर है जो आपको पसंद नहीं है फिर एक दिन वो अचानक से आपके घर पर आ जाता है और उसके बाद मीडिया की और लोगों की भीड लग जाती है तो कुछ वक्त बात कहीं न कहीं आप उस एक्टर को आटोमेटिकली पसंद करने लगीए वही हो रहा है इस यात्रा में भी था नहीं है कि यह यात्रा सिफ कॉंग्रेस पार्टी कर रही है इलेक्शन के समय में हर पॉलिटिकल पार्टी ऐसा करती है रैलीज निकालती है लोगों के घर जाती है इवेन उनका जूटा तक खाती है और ऐसी रैलीज का एक ही मोटिव होता है कि लोगों के दिमाग में अपने पार्टी का प्रचार डाल सकी है। आप खुछ सोच कर देखिए, 2024 से ही कॉंग्रेस पार्टी सत्ता में नहीं है। तब भारत यात्रा क्यों नहीं की गई? या भारत जोड़ो यात्रा क्यों नहीं की गई? इसका टारगेट है 2024 के elections, राहुल गांधी is being polished for the post of PM chair, लेकिन क्या इस यात्रा से फरक पड़ेगा? क्या इस यात्रा से लोग अपना मन बदलेंगे और राहुल गांधी PM बन पाएंग 2024 के elections के बाद भी PM की जो कुरसी है वो BJP ले जाएगी लेकिन हाँ, Congress तक्कर बहुत अच्छा देगी and the only thing which would left in the party better luck next time